हेलो बच्चों, welcome back to our channel easy way to study. बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए हैं Class 8 की विज्ञान विषय की कार्यपत्रक नंबर 12। बच्चों जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज की हमारी Worksheet का टाइटल है बच्चों धातुओं के रासायनिक गुण। आज हम धातुओं के रासायनिक गुणों के बारे में जानेंगे। ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया। धातुएं ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर धातु ऑक्साइड बनाती हैं। धातु जमा ऑक्सीजन बनाती है धातु ऑक्साइड। पिछली कक्षा में हमने जाना था कि मैग्नीशियम रिबन को वायु में जलाने पर सफेद रंग की राख के रूप में मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। लोहे की वस्तुओं को वायु में खुला रख देने पर वह वायु की ऑक्सीजन व नमी से क्रिया कर आयरन ऑक्साइड बनाता है, जिसे लोहे में जंग लगना कहते हैं। आयरन जमा ऑक्सीजन जमा जल बनाता है आपका आयरन ऑक्साइड। मैग्नीशियम जमा ऑक्सीजन बनाता है आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड। जब कॉपर के बर्तन को लंबे समय तक नम वायु में खुला रखा जाता है तो उस पर एक हल्की हरे रंग की परत जम जाती है। यह हरा पदार्थ कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट का मिश्रण होता है। अभिक्रिया निम्नलिखित है। बच्चों इसकी अभिक्रिया क्या होगी वह यहाँ पे दिखाई गई है। इसके बाद बच्चों हमें क्रियाकलाप बताया गया है। हम एक क्रियाकलाप के द्वारा जानेंगे कि धातु के ऑक्साइड की प्रकृति अम्लीय होती है या क्षारीय है। हमें चाहिए लोहे की जंग, हल्दी पेपर, लिटमस पेपर, लाल व नीला सूचक और टेस्ट ट्यूब। रस्ट यानी जंग को एक टेस्ट ट्यूब में इकट्ठा किया और उसे पानी में घोला। रस्ट पानी में नहीं घुल पाता है। आप रस्ट की जगह मैग्नीशियम ऑक्साइड ले सकते हैं। मिश्रण को थोड़ी देर तक हिलाया और नीले और लाल लिटमस व हल्दी के सूचक से टेस्ट किया। हमने देखा कि रस्ट लाल लिटमस को नीला कर देता है और हल्दी के सूचक को लाल कर देती है। अतः हम कह सकते हैं कि धातु के ऑक्साइड क्षारीय होते हैं। इसके बाद बच्चों हमें बताया गया जल के साथ अभिक्रिया। धातुएं जल से अभिक्रिया कर धातु ऑक्साइड बनाती हैं और हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित होती है। धातु जमा जल बनाता है धातु ऑक्साइड जमा हाइड्रोजन। सोडियम धातु बहुत अधिक अभिक्रियाशील होती है। यह ऑक्सीजन और जल के साथ बहुत तेजी से अभिक्रिया करती है, जिसमें बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है। इसलिए सोडियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है। कुछ धातुएं आयरन या लोहा जल से धीमी अभिक्रिया करती हैं। सोना जल के साथ कोई अभिक्रिया नहीं करता। अतः हम कह सकते हैं कि सभी धातुएं जल के साथ अलग-अलग गति से अभिक्रिया करती हैं। इसके बाद हमें कुछ प्रश्न दिए गए हैं, चलिए देखते हैं इन प्रश्नों के उत्तर। पहला प्रश्न, सोडियम धातु को मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है? तो इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, सोडियम धातु अत्यधिक प्रतिक्रियाशील होती है। यह बहुत तेजी से ऑक्सीजन और पानी के साथ प्रतिक्रिया करता है, जो बहुत अधिक गर्मी पैदा करता है। इसलिए सोडियम को मिट्टी के तेल में संग्रहित किया जाता है।
अगला प्रश्न, मैग्नीशियम रिबन को जलाने पर क्या बनता है? तो इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, मैग्नीशियम रिबन को वायु में जलाने से मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है, जो सफ़ेद राख के रूप में होता है। अगला प्रश्न है, लोहे के दरवाजे व खिड़कियों को पेंट क्यों किया जाता है? तो इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, लोहे के दरवाजों और खिड़कियों को जंग लगने से बचाने के लिए पेंट किया जाता है। अगला प्रश्न है, धातु के ऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है? तो इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, धातु के ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है। बच्चों, यह हमारी Worksheet का आखिरी प्रश्न था। इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छे समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.